चलिए student start करते हैं हमने क्या क्या कर लिया था sir sir हमने कर लिया था branch account branch account में हमारा Indian branch और Indian branch के साथ dependent और dependent के अंदर भी हमारा at cost price वाला finished हो चुका है at cost price वाला finished हो चुका है अब हम बात करेंगे इससे आगे की कहानी ठीक है clear है voice ठीक है okay अब बात करेंगे इससे आगे की कहानी अब हम करने वाले हैं sir हम करने वाले हैं branch account branch account और वो भी at IP price at IP price at IP price अच्छा sir जी हाँ sir ये होता क्या है IP price सबसे पहले कुछ शब्द है उसको clear कर देते हैं invoice price या फिर selling price या फिर हम ऐसे लिखते हैं हम selling price को selling price को ही कहते हैं हम invoice price या फिर आप कह लो IP इसके bracket में लिख देते हैं या फिर कह लो loaded price जो ये शब्द है ना कई बार आपको इस से पाला पढ़ने वाला है तो इसलिए मैंने इन शब्दों का इस्तमाल यहीं पे कर लिया IP का मिनिंग यानि सर बड़ी basic सी चीज है अगर हम बात करते हैं सर किसकी invoice price की यानि IP price की तो वो कुछ भी नहीं है nothing it is sales उसे selling price कहते हैं जैसे मान लेते हैं example मैं कुछ example लोगा बताते जाईएगा अगर मैं 10 रुपे का समान खरीदता हूँ मेरा cost है 10 रुपे का अगर उसे मैं sale करता हूँ कितना 12 रुपे में तो मेरा जो IP price होगा न वो IP price मेरा होगा 12 रुपे ठीक है न 10 रुपे का समान को मैं 2 रुपे के profit पे बेच हूँगा जवाब दीजिएगा मुझे 10 रुपे के समान को मैं 2 रुपे के profit पे बेच हूँगा 2 रुपे के मैं profit पे बेच हूँगा तो 2 रुपे के profit पे बेचने का मतलब यह होगा 12 रुपे और ये जो 12 रुपे होगा यानि IP प्राइज यानि IP प्राइज इस नथिंग IP प्राइज क्या है सर IP प्राइज स्रिफ और स्रिफ हमारा है हमारा क्या है सर IP प्राइज सेलिंग प्राइज IP प्राइज हमारा क्या है सर सेलिंग प्राइज है इस बात का आपको ध्यान रखना है चलिए सर यानि सर एक बात तो clear हो गई कि IP प्राइज मतलब selling प्राइज है अब मैं एक छोटी सी बात करूँगा एक मैं आपके सामने एक अकाउंट बनाने जा रहा हूँ अब ध्यान देजिएगा इस अकाउंट को एक अकाउंट बनाने जा रहा हूँ ये मैंने आपके सामने अकाउंट बनाया माल लेते हैं मैं एक ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूँ ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूँ जो कि अभी हाल फिलाल में आपने किया है मैंने समान गुट्स परचेज किया गुट्स परचेज किया 5,000 रुपए का इसके उपर प्रॉफिट मैं रखूंगा 2,000 रुपए और इसको मैं सेल्स करने वाला हूं 7,000 रुपए ठीक है तो मैंने sales, by side में sales लिखा by side में sales लिखा 7000 रुपए का ठीक है और मान लो मान लो branch और एक है हमारा head office head office क्या सारी बाते branch को बताएगा क्या head office ये बताएगा कि मैं 10 का समान 12 रुपए में बेच रहा हूँ क्या head office बताएगा कि आपको मैं इतने का समान इतने में बेच रहा हूँ तो कई बार head office नहीं बताता जब head office नहीं बताता कि इतने रुपए का समान हम इतने रुपए में बेच रहे हैं जब head office नहीं बताता तो ऐसे situation में branch को जो इसने good send किया मान लेतने इसने branch को सेंट किया 7000 रुपय का तो good सेंट जो होता है वो तो इदर इलिखेंगे यानि एक तरीके सफ़ा के लो या फिर कहलो good सेंट वो तो इदर इलिखेंगे कितना लिखेंगे 7000 और बेच भी दिया कितने का 7000 मेरा सवाल ये है कि आप मुझे यहां से निकाल के बता दिजिये सर क् profit निकाल के दिखाईए तो net profit आपका आएगा सुनने जीरो आएगा सर net profit क्या आएगा जीरो आएगा इसका मतलब सर अगर हम बात कर रहे हैं कि अगर कोई भी चीज अगर आपका selling price पे हो दोनों side अगर कोई चीज selling price पे होगी तो ऐसे situation में profit निकालना मुस्किल है ऐसे situation में क्या profit निकालना मुस्किल है तो क्या किया जाए सर क्या किया जाए सर क्या किया जाए एक इसका तरीका है मैंने तरीका निकाला है एक हम क्यों ना इसके अंदर से जो profit 2000 है उसे हटा दे तो एक तो तरीका यहां है कि less कर दो भी यहां से profit जो इसके इंदर जोड़ा है 2000 तो यह बनेगा सर हमारा 5000 अब total करेंगे तो 2000 रुपे हमारा profit निकलेगा लेकिन यह तरीका अच्छा नहीं है इसका एक और तोड निकाला है एक और तोड निकाला है सर क्या तोड है इसका इस पे जो profit है उसका profit को buy side में लिख दो बाइ साइड में अगर मैं 2000 लिख दू यानि इसके profit को buy side में 2000 लिख दू और यहां पे लिख दू मैं loading यहाँ पे लिख दूँ में loading sir loading क्या होता है loading क्या होता है sir loading होता है हमारा loading या loaded sir loading होता है जिसमें हमारा profit included होता है profit को ही loading कहते है loading क्या होता है sir profit को ही loading कहते है तो बड़ी सीधी सी बात है हमारा profit is equal to इसको हम क्या कहेंगे loading कहेंगे और साथ के साथ इसको एक और नाम से जाना जाएगा सर एक और शब्द आपके लिए आ रहा है new शब्द सर एक और शब्द कौन सा लेके आओगे सर आप एक और शब्द लेके आएंगे हम क्या हम लेके आएंगे एक और शब्द जिसका नाम है reserve reserve जिसका नाम है reserve वह इतना लेट क्यों आए हैं बच्चे नई नई मैं थोड़ी वही सुबह साथ बजे के क्लास है मैं तो डेली लेता हूँ सुबह साथ शलो कोई बात नहीं मैं दुबारे से फटा-फट से क्विकली समझा देता हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ब्रांच का एक बार दुबारे रिमाइंड करा देता हूँ एक बात और भी मैं क्लियर कर दूँ जिन बच्चों का ये टॉपिक रह जाएगा वह रह जाएगा अरे आपकी आज का मैंने मैसेज करना भूल गया आपकी क्लास आज सिफ्ट किये थी मैंने मैंने सेमिस्टर वन वालों का रखाया अगली क्लास आपकी टीटियस में रहेगी मतलब जो है ठीक है हां सुबह रखोओं तो सर ट्रेडिंग अकाउंट मेरा कहना समझी है के हम कर रहे हैं ब्रांच अकाउंट डएपी ब्राइस सर वाट इस ता इप प्राइस इससे कों सब्सक्राइस बोलते हैं जैसे कि मैं एक्ग्जांपल ले रहा था मैं कि 10 रुपे वाला अभी अभी बच्चे आए हैं थोड़ा लेट तो मैं दुबारा बता देता हूँ जैसे 10 रुपे वाला समान अगर मैं 12 रुपे में बेचता हूँ तो जो 10 रुपे है इसे बोलेंगे कास्ट प्राइज और जो 12 रुपे है इसे बोलेंगे हम IP प्राइज तो IP प्राइज का फंड़ा क्लियर है कि IP प्राइज क्या होता है आप बिल्कूल दिमाग से अपने मन में एकदम से अशार ना ले ले कि आईपी प्राइज का कुछ होने वाला था ना अशर ना आईपी प् जैसे मैंने कहा कि मैंने एक समान खरीदा 5000 का और उसके अंदर प्रॉफिट जोड़ा 2000 का तो मुझे कितने का पड़ी असर 7000 रुपए का अगर सेल 7000 और परचेज को भी मुझे पता ही नहीं है तो मैंने परचेज या गुट सेंट भी मैं 7000 रखू तो मेरा प्रॉफिट क्या आ गया जीरो तो यह तो बड़ी समस्या हो गई कि ब्रांच का तो कभी प्रॉफिट निकले गई नहीं आगर head office selling price पर सारी चीज़े भेज रहे तो ऐसे situation में जितना प्रॉफिट का पार्ट है ना उसके दूसरे side अगर लिख दें यानि हम loading के नाम से लिख दें इसको loading के नाम से कितना profit है 2000 तो that is यह 9000 आएगा 9000 आएगा अब आप देखोगे आपका profit कितना आ गया 2000 तो हमें क्या करना है loading का मतलब क्या है loading का मतलब profit और profit को क्या बोलते है loading loading के अलाबा हम एक reserve के नाम से जानते हैं reset तो जब भी किसी चीज पर, sales के अलाबा, sales के अलाबा, किसी चीज पर अगर profit included होगा तो उसके profit को हटाना है, हटाने के लिए जितना part profit का जुड़ा हुआ है, उसके buy side में रख देना है उसके buy side में रख देना माने लो मैंने लिखा यहां opening stock मैंने लिखा यहां opening stock और opening stock मैंने लिखा 4000 और मैं आपको एक बात बता दूँ कि इसके अंदर 1000 रुपए क्या जुड़ा हुआ है हमारा profit जुड़ा हुआ है तो opening stock जो है यह किस पे है? IP पे है अगर IP पे opening stock है तो मतलब opening stock किस price पे है? Selling price पे है तो selling price अगर इधर भी रखूँ तो फिर हमारा profit तो निकलेगा ही नहीं तो इस situation में इसका फिर से क्या निकालना पड़ेगा? क्या निकालना पड़ेगा? इसका निकालना पड़ेगा loading और loading कितना आएगा? 1000 रुपे माने लो closing stock closing stock हमारा 6000 रुपे है और ये भी IP पे है और अगर माने लेते हैं इसके अंदर 500 रुपे का profit included है तो फिर गलत हो जाएगा अब इस closing stock का loading हमें इधर निकालना पड़ेगा तो loading कितना आएगा इधर? सर 500 रुपे तो आपको funda clear हो रहा है कि हमें उस कुछ ऐसे item है जिसके loading को हमें इधर करना होगा या फिर इधर करना होगा ये possibility हो सकता है तो सर loading क्यों निकाल रहे हैं? ताकि हम actual क्योंकि किसी भी account के अंदर sales अकेला राजा होता है बाकि सब कौन से price पे होता है? cost price पे सिर्फ ये रहेगा किस price पे? selling price पे और बाकि सब किस पे रहने वाला है? cost price पे अगर बाकि सब ही को भी मैंने sales price पे कर दिया तो निकलेगा ही नहीं कुछ कट पिट के क्या आ जाएगा हमारा? zero आ जाएगा तो हमें loading price थोड़ा बहुत समझ में आ गिया सर अब मुद्दे की बात सर किस-किस पे loading price होगा ये बता दीजिए किस-किस पे loading price होगा ये बता दीजिए तो मैं simple सी बात कहता हूँ loading जो निकाला जाएगा जो loading निकाला जाएगा और loading को थोड़ा सा हम reserve भी बोल सकते हैं जो निकाला जाएगा किस-किस पे होगा number one किस-क बात स्जब का जाएगा हम्-बेडा झाल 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 इन सभी चीजों के आने के बाद चलो ठीक है बता देते हैं तो मैंने क्या बता है सर जो लोडिंग निकाला जाएगा ना वो लोडिंग किस के उपर निकाला जाएगा नमबर वन लोडिंग निकाला जाएगा हमारा इसे मैं हटा के लिख देता हूँ फिर से हटा के लिख देते हैं थोड़ा voice के दिक्कत आ गई थी कोई बात नहीं जो loading निकाला जाएगा number one निकाला जाएगा good sent के उपर sir number two किस पे निकाला जाएगा opening opening stock के उपर sir number three किस पे निकाला जाएगा closing stock के उपर closing stock के उपर क्योंकि ये सारे आपके IP पे given होंगे और loading तभी निकलेगा जब question कह दे ये किस पे है ये IP पे है तभी निकलेगा और number 4 आपका क्या है sir number 4 हमारा है return return to head office return to head office इसके बाद इसको एक account में fill करते है account वही branch account रहेगा जैसे कि हमारा पहले branch account था वही branch account रहने वाला है तो branch account में मैंने सबसे पहले क्या लिख लिए sir सबसे पहले लिख लिए opening balance opening balance में opening stock और bracket में मैंने लिखा IP इसके बाद debtor और furniture जो normally हम लिखते आये थे वही लिखा हमने इसके बाद good sent good sent के भी देखो bracket में मैंने लिखा हुआ IP इसका मतलब sir ये किस पे है loaded price पे है इसके बाद आगे देखा जाए तो expense meet by head office क्या क्या salary, rent, journal expense, other expense ये सारा क्या है salary meet by आपका किस के द्वारा HO के द्वारा अब मैंने क्या समझाया कई बार ऐसा हो सकता है sir sir कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको na good sent good sent सारे चीज़े IP पे दे रखा और good sent दे दे आपको 5000 रुपे और वो किस पे दे दे sir cost पे और आपको बता दे इसके उपर जो loading है उसके उपर जो loading है loading 1000 का है तो आपने यहां 5000 नहीं लिखना आपने यहां कितना लिखना है 6000 बना के लिखना है उसके बाद इसका 1000 रुपे loading इस side में आपने लिख देना है समझ में आ रहे हैं यहां तक ठीक है buy side में अब क्या आ जाएगा sir remittance remittance buy side में आ जाएगा हमारा remittance आ जाएगा sir buy side में अगर remittance की बात करें तो क्या क्या आएगा cash sales नगद में जो बीचा और collection किस से collection from debtor collection from debtor समझ रहे हैं यहां तक यह तो हो गया हमारा यह इसके बाद sir इसके बाद और क्या रहेगा buy side में आ जाएगा आपका return return to HO और यह भी किस पे रहने वाला है IP पे रहेगा और फिर इधर आ जाएगा buy buy closing closing balance buy closing इसको नब balance CD भी लेख सकते हो किसका हो जाएगा sir सबसे पहले stock रहेगा stock IP पे debtor debtor के बाद furniture sir इसके अंदर न दो चीज़े और extra एड करने वाला हुमें क्या दो चीज़े एक्स्ट्रा जो पिछले में नहीं था एक होता है हमारा यहां shortage क्या होता है हमारा shortage shortage हमारा एक तरीके का loss माना जाता है है यहां पर या तो shortage होगा या spoilers होगा तो जब कभी भी shortage होगा या spoilers होगा उससे बाइसाइड में लिखेंगे क्या shortage shortage या फिर बाइसाइड में आएगा spoilers spoil SP spoilers shortage आजाए या spoilers आजाए यह वह किधर आएगा और यह माना जाता है हमारा कौन सा लॉसर abnormal loss इसको तो हम बाद में discuss कर लेंगे इससे क्या माना जाएगा abnormal loss तो यह भी यहीं आएगा अगर सवाल में दे रखा हो तो कई बार एक्जामनर आपसे पूछ लेगा क्या आप shortage निकाली है तो सब कुछ दे देगा आपको तो जी जो भी balancing figure आएगा वो क्या जाएगा saute जा जाएगा ठीक है न तो अगर कोई stock simple सी बात है न इधर से हम माल लेके आए और माल में माल लेते हैं spoilers का मतलब होता है नस्ट हो जाना या प्लीफर्ड भी लिखा होता है कई बार प्लीफर्ड प्लीफर्ड सर प्लीफर्ड क्या होता है जैसे दुकान के अंदर चुहे चोटे मोटे समान को खा जाते है ठीक है तो उसे प्लीफर्ड बोल देते हैं या प्लीफरेज बोल देते हैं ठीक है न चोटे मोटे हैं प्लीफरेज प्ली फ्रेज तो वो भी दर तो यानी simple सी बात है हमारा stock आ रहा है तो इस side आएगा और stock किसी भी कारण वस किसी भी reason से हमारा stock ख़राब होगा तो कितर लिख देंगे हम by side में लिख देंगे और इन सभी पे भी loading होगा यानी sir इसका मतलब नमबर पांच भी होगा हाँ क्या आपका एनी काइंड आफ एबनॉर्मल लॉस और सर एबनॉर्मल लॉस क्या होता है हमारा एबनॉर्मल लॉस हमारा होता है और प्लीफर्ड या सौटेज स्पोईलेज या फिर प्लीफर्ड तो यह और एड़ कर दिया मैंने यहां तक करने के बाद यहां तक करने के बाद आपका यह तो नॉर्मली तीन चीज़े बस एड़न किया है यहां तक करने के बाद आपने सारी चीज़े कर दिया है अब यहां तक करने के बाद आपको एक काम करना है सर सर क्या काम करना है यहां तक करने के बाद आपको सभी का loading लिखना है तो यहां से loading इस साइड आएगा और यहां की loading इस साइड आएगा यहां से loading देखते जाते हैं किस पे निकलेगा किस पे अरे इस पे निकलेगा तो यहां पर लिखेंगे by कहीं भी लिख दो जहां जगे हैं मिले by stock या तो फिर stock reserve लिख दो और bracket में opening stock में है ना या तो stock reserve लिख दो या loading और bracket में मैं loading सब्द भी इस्नमाल कर लूँ लेकिन आप एक ही करना ठीक है ना stock reserve कर लो या loading कर लो या फिर मैं इसको मिटा के लिखी देता हूँ हम दूसरा सब्द क्या लिख सकते हैं by loading loading पता है मैं क्यों लिखता हूँ क्योंकि ये थोड़ा कम space लेता है देख रहे हूँ ना इसलिए मैं loading सब्द का इस्तमाल कर लेता हूँ जाके किताब में stock reserve भी कई बार इस्तमाल होता है और कई बार loading सब्द का भी इस्तमाल होता है ठीक है ना चलिए सर इधर हो गया और किसी पे निकलेगा क्या इधर बताओ जी हाँ good send पे निकलेगा और किस पे निकलेगा good send पे निकलेगा तो by side में देखा जाए तो by loading अब इधर चेक करते है क्या sales पे loading निकलेगे अपन नहीं निकालेगे क्या collection from debtor पे निकलेगे क्या return to HO के निकलेगे बिल्कुल इस पे loading निकलेगा तो इधर लिखतेंगे to loading loading और यह किस पे है? return पे क्या return के बाद loading के बाद आ गया जाते हैं क्या spoilers पे निकलेगा? जी हाँ spoilers पे भी निकलेगा shortage पे भी निकलेगा मैं shortage के उपर ना star बना देता हूँ अभी इसके उपर काम करना बाकी है तो मैं इसका loading अभी नहीं लिख रहा spoilage पे निकलेगा क्या sir pliford पे निकलेगा? sir निकलेगा मुझे तो लिखना कुछ और था मैंने लिख कुछ और दिया loading इसके बाद क्या है? pliford उसके लिए भी शब्द का इस्तमाल करना है loading इतना करने के बाद आपका अकाउंट बनके हो गया तयार अकाउंट जब बनके तयार हो गया इधर जब निकलेगा तो two net profit या two profit कह लो बस अकाउंट में यही था बस अकाउंट में changes क्या था? यही था क्या था सर? branch account पुरानी बाते हैं जैसे पहले बनाए था वही है बस यहाँ पर loading का काम किया हमने कि जिसक जिसके उपर loading निकल रहा था उसको हमने by या two side में लिख दिया अब मुद्दे की बात होती है न कि examiner loading आपको आसानी से नहीं बताएगा examiner loading आपको आसानी से नहीं बताएगा एक चिस ध्यान रखिएगा जैसे हमेशा कहा जाएगा क्या sir head office है head office send goods send goods कहेगा यह हमेशा cost plus 25% कुछ ऐसा सब्द का इस्तमाल करेगा और आपको दे दिया उसने goods sent 5000 और bracket में IP head office क्या कहता है हम cost के उपर 25% profit को रखेंगे और भीज देंगे branch को और किसको भीज देंगे sir branch को और branch को जो भीजा गया न वो भीजा गया कितने में sir 5000 रुपे में तो सबसे पहले आप मुझे यह बताइए यह 5000 रुपे selling price है या फिर यह 5000 cost है क्योंकि इसके bracket में IP लग गया तो इसका मतलब यह कौन सा price है selling जिसके भी bracket में IP लग जाता है वो क्या बन जाता है sir selling price तो sir यह 5000 रुपे हमारा क्या है sir 5000 रुपे selling price है और यह हमारा क्या है sir आप देखा जाए तो यहाँ पे बोलता है इसके अंदर profit included कितने percent है लेकिन 25% किस पे included है cost पे तो हम इसके उपर तो 25% नहीं निकाल सकते न हमने final account में देखा था तो यानि बड़ी सीधी सी बात है जब हम account को prepare करेंगे तो account को prepare करने के बाद हमें good cent इधर लिखना है और good cent मैंने इधर लिखा 5000 इसका loading तो मुझे इधर लिखना है ना तो समस्या यह आ जाती है सर कितना loading लिखेंगे तो अगर आप सोच रहे हो कि 5000 पे 25% निकाल के 1250 कर दें हम तो गलत सोच रहे हो यह नहीं होगा 5000 पे 25% नहीं निकालना आपको क्या करना होगा आपको मानना पड़ेगा जैसे कि आपको क्या होता है sales is equal to cost प्लस में GP या IP कह दो sales आपको given है सर 5000, cost नहीं given है x और GP किसके उपर है सर cost की बात कर रहे है तो x y कितना आ जाएगा 4 आ जाएगा, इस value को आप solve करेंगे तो x का value आपको निकल के आ जाएगा 4000, 4000 रुपे क्या निकल के आए सर, 4000 निकल के आए आपका cost, तो profit कितना होगा सर, profit होगा हमारा 1000, तो हमें इजहर दो loading में लिखना है, वो loading कितना लिखना है सर, वो लिखना है 1000, समझे बाता यानि आपको percentage के terms में देगा, लेखिन मान लो ये कहता good cent आपका good cent कहता है आपको cost plus 25% की जगह पे कहता है sales good cent कहता है यहाँ पे, सब्दो को देखिएगा सब्दो का कमाल है यहाँ मैंने कहा, goods send at at profit on sale 20% सर, इसका मतलब क्या हुआ जो goods जा रहा है जो मैंने goods भीजा है वो profit पे कितने percent है सर बताइए 20% इसका मतलब अब हमें इतना जहमेला नहीं करना हमारा goods send यहाँ पे मात्र 5,000 आएगा और इसका profit directly हम 20% निकालेंगे किस पे सर 5,000 के उपर 20% निकालेंगे जो कि आजाएगा 1,000 रुपे समझ रहे बात को आप यानि आपको selling price दे रखा है यानि इसका मतलब समझे हम बात को तो हमारे साथ ऐसा कहानी कर सकते हैं क्या कर सकते हैं आपको sales दे दे sales दे दे और जो बोले profit और बोले आपको GP या मैं बोलू अगर बोलता है आपको profit वो profit आपका depend करेगा sales दे दे मान लेते हैं कि 1000 रुपे और profit जो दे दे वो profit दे दे आपका on sales 20% तो ऐसे situation में अगर मैं आपसे profit पूछूँ तो बड़ा आसान है जवाब देना क्या होगा क्योंकि sales ही दे रखा है और profit भी sales पे है तो ऐसे situation में सीधा 20% निकल के क्या जाएगा 200 रुपे पहली कहानी देखिए आपको समझ में है दूसरा आपके साथ क्या कर सकता है वो दूसरा आपको कर सकता है sales दे दे और sales दे दिया उसने 1000 रुपे और कह दे profit profit on cost profit and cost और दे दिया उसने 25% तो ऐसे situation में आपसे पूछ ले कि profit निकालिए तो आप profit नहीं निकाल सकते क्योंकि यह sales है और यह क्या है हमारा cost है तो ऐसे situation में आपको क्या करना होगा let x करके करना होगा यानि सर हमारा sales is equal to sales is equal to cost plus में cost plus में क्या आएगा profit और sales कितना है बताईए 1000 cost कितना होगा नहीं पता तो इसको क्या मान ले x और profit किसके उपर depend कर रहा है cost के उपर तो यानि क्या हो जाएगा xy 4 जब x की value आप sort out करेंगे तो आपका आजाएगा यहाँ पर x की value sort out करेंगे तो आजाएगा 800 ठीक है ना यानि आप जब solve करेंगे तो इसका मतलब सर profit कितना होगा profit होगा यह क्या है हमारा cost cost आया और cost आने के बाद profit 200 है तो इसके उपर हमने profit लगा दिया नहीं समझे अब sales आपका कितना है अगर cost आपका निकल गया 800 तो profit तो भीया 200 कमाया होगा समझे बाद आप तो यह इस तरीके से हो सकता है यानि दूसरे pattern में आपको यह दे सकता है दूसरा तरीका आपको यह भी बताय गया था वैसे मैंने पहले डिसकस किया था आप simple कर सकते हो आपको sales दे रखा है और इसके अंदर profit included है तो profit कितना included है 25% तो divide 125 करिए और into में कितना करिए 25 करिए तो आपका जवाब अगेन आ जाएगा ठेकन आप ये वाला follow करिए चाया ऐसे करिए बाकी मैं कुछ एक percentage लिख दूँगा उसी percentage पे examiner पूछेगा हर बाद जैसे कि हमने पहले भी लिखा है चलिए और क्या बोल सकता है और कैसे उलजा सकता है आपको चार तरीके से ज़्यादा उलजाने के उनके पास रास्ता है ही नहीं हो सकता है कि आपको क्या दे दे वो cost दे दे 1000 और क्या कहे profit कह दे वो और profit किस पे कहे on cost कह दे profit on cost कितना कहता है sir 20% कहता है तो sir profit कितना आएगा कौन बच्चा बताएगा profit कितना आएगा ये भी cost और ये भी cost और 20% है बताओ profit कितना आएगा जल्दी बताओ profit किया आएगा तो sir profit आने वाला है इसका अब ऐसा मत समझने ना हर सवाल का profit 200 ही आता है मैं इस तरीके से example ले रहा हूँ ठीक है ना क्योंकि क्या दे रखा था cost और cost के साथ profit किस पर बात कर रहा था cost तो जब ऐसे तो directly percentage निकालो ना उसमें कोई दिमाग नहीं लगाना कुछ बच्चे थोड़ा सा slow होंगे तो वो सोच सकते हैं कि sir ये 200 कैसे निकाला तो वो 1000 into में 2 और 20 वटे में 100 ठीक है अब एक और कैसे पूछ सकता है आपको cost दे दिया cost दे दिया कितना 1000 और आपको profit और कुछ नहीं बोल रहा सर ये स्रिफ उसने बोला कि आपका जो profit है profit ratio जो है वो ratio सर स्रिफ और स्रिफ बोल दिया उसने profit ratio बोल दिया 25% और nothing और कुछ नहीं कहता 25% 25% क्यों 20% लिखते है बस बोल दिया 20% तो जब कभी भी कहे न profit ratio तो हमेशा समझ जाना कि वो पता है किस पे कह रहा है profit ratio बोला और ये नहीं बता है तो हमेशा समझ जाना वो sales पे कह रहा है वो किस पे कह रहा है sales पे तो अब यहाँ पे कहानी क्या है cost है और profit on sales है तो equation बनाना पड़ेगा हमें find क्या करना है हमें find करना है profit या loading तो हमें equation बनाना पड़ेगा sales is equal to cost plus profit सर sales कितना है सर sales कितना है नहीं पता सर यह 1000 रुपे है सर profit कितना है 20% लेकिन किसका sales का तो x by 5 हो जाएगा जब इस value को आप solve करेंगे इस value को जब आप solve करेंगे तो आपका आएगा पूरा ही solve कर देते हैं कुछ बच्चे सोच रहोंगे सर shortcut मार रहे है x minus max by 5 is equal to 1000 यह 5 4x आ जाएगा divided by 5 is equal to 1000 5 से multiply हो जाएगा 5000 is equal to 4x x is equal to 5000 divided by 4 तो कितना आएगे 5 एकम 5 5 दुनी 5 दुनी 10 और कितने बचे 5 बारा सो पचास ठीक है कितना आगया 1250 किसका value आगया सर x का आगया और that is यह क्या है हमारा sales है आपको पता चल गया sales भाईया 1250 का और समान कितने का था तो profit निकल सकता है profit आगया समझ में आया यानि क्योंकि अगर account को हम देखे न ध्यान से account का main फटड़ा ही तो यही है कि इसके उपर आपका profit included होगा उसके profit को निकाल के इधर रखना that is loading या पहलो reserve अगर आप उस profit का हिस्सा ही नहीं निकाल पाए तो आप तो करी नहीं पाऊगे इसको और examiner हमेशा आपको किस terms में देगा ऐसे नहीं बताएगा कि 5000 का समान 6 में बेच रहे हैं हमेशा बोलेगा cost plus 25% या बोलेगा sales पे 20% तो वो हमेशा किस में terms में बात करेगा percentage के terms में चलिए आप कुछ percentage भी देख लेते हैं जिसको आपको याद रखना है sir क्या रखना है percentage आपके cost पे कुछ information given होता है sir किस पे given होता है cost के उपर और कुछ information given किस पे होता है sir कुछ information given होता है हमारा sales के उपर ठीक है न एकदम बढ़िया से मस तरीके से कर लेते हैं इसको और इसको याद रख लीजिए गा so that आगे आपको काम आएगा ये line खीच दी हमने तो अगर cost के उपर बात करें हम इधर से भी खीचते हैं अगर हम cost के उपर बात करें तो cost के उपर अगर बोला जाए न कि आपका 20% है तो इसके उपर होगा आपका 16.66% अगर यहाँ पे बोला जाए 25% है तो यहाँ पे होगा sir 20% यहाँ पर बोला जाए आपका कि 33.33 या फिर इसको बोला जाता है इस तरीके से 33 1 by 3% ठीक है तो इसको 1 by 3 भी बोल सकते हैं तो यह होगा यहाँ पर 25% अगर यहाँ बोला जाए ना 50 परतीशत है तो यहाँ पर होगा 33.33 percentage या कह सकते हो 1 by 3 अगर यह आपके कुछ है जो कि बार-बार पूछे जाएंगा जैसे कि पिछले सवाल में देखिए आपको मैंने बोला था 20% है तो 20% sales पे है और यह cost है जब दोनों differ है तो इसको हमें convert करना होगा अगर इस वाले percentage को हम cost पे convert कर दे तो direct निकाल सकते हैं तो 20% अगर sales पे होता है तो cost पे कितना होता है sales पे 20 तो cost पे automatic कितना होता है पच्चिस तो आप फटा फट से देखिए आप 1000 पे 25 निकालते तो पूरा 500 रुपए आ जाता समझ में आए examiner रिस्ते जादा आपके साथ नहीं खेलने वाला उसके पास यह percentage है और यही percentage देगा तो आपको याद रखना है 25-20 या फिर आपका 20-16 इस तरीके साब को ध्यान रखना है समझ में आई बात आपको तो यह था हमारा कुछ important information note कर लीजिए सवाल में आज हमने क्या सीख लिया है सर आज हमने देखा branch account branch account किसपे देखा एक IP अप्सको रिखेंस में से बहुता है् और उसी को एक और नाम से बोला जाता है reserve account के अंदर क्या करेंगे सारी चीज़े अगर SSH IP पे रहा न हमारे तो उसके उपर loading price निकालके हम उसके दूसरी side में डाल देंगे और इधर गोई चीज आईपी पे हुआ तो इस side में डाल देंगे जो मैंने green marker से लिखा है वो that is सारी चीज़े आपके loading है इसके बाद सारी loading हमारे exam में question कैसे पूछा जा सकता है तो simply आपको मैंने बता दिया या तो cost plus 25% या 20% पूछा जा सकता है या सीधा selling price पे आपको दिया जा सकता है percentage निकालने के कुछ functions है और उसके साथ साथ last में ये कुछ percentage है जो पूरे सवाल में use होने वाला है यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो बताईए